गुट मॉर्णिंग चिल्डरंस तोड़े, वी विल स्टार्ट दा चैप्टर नमबर नाइन, माइक्रोप्स आज हम लोग पढ़ेंगे माइक्रोप्स के बारे में, ओके? इन दिस चैप्टर, वी लर्न अबाउट दा माइक्रो और्गनेज्ब्स हम लोग इन तीनों चीज़ों के बारे में, पढ़ेंगे, ओके? नओ, लेट्स बिगेन, रागफ सेज, रहीम, I have a sore throat, cold और कफ, for the last few days रहीम, मेरे गले में cold, मतलब, सर्दी या कफ जम गया है, कुछ दिनों से मुझे खासी आ रही है, कफ जमा हुआ है, मेरे गले में रहीम, yes my mother, yes my brother, to have it last week, हाँ, मेरे भाई को भी last week हुआ था रागफ सेज, you know what causes this short throat, cold और कफ? क्या तुम्हें बता है, कि यह जो गले में throat, कफ होता है, या फिर cold हो जाता है, किसकी विज़े से होता है? रहीम says, no, रागफ, रागफ says, well, these are caused by microorganisms present all around us अच्छा, यह सारे क्या होते हैं, यह सारे infections हमें हमारे चारों तरफ microorganisms होते हैं, छोटे-छोटे किटानों होते हैं, जिसकी वज़े से हमें यह infections हो जाते हैं Let us study more about them in this chapter, अब इस चैप्टर में इसके वारे में पढ़ेंगे, ओके? Many tiny living things are present all around us, बहुत से छोटे-छोटे things क्या होते हैं, बहुत से छोटे-छोटे चीज़े हमारे चारों तरफ मौजूद रहती हैं These tiny creatures live in air, soil, rocks, water and even in the body of plants यह छोटे-छोटे जो creatures होते हैं, छोटे-छोटे जो living beings होती हैं, जो हमारे air में, soil में, rocks में और water में मौजूद होती हैं यहां तक ही हमारे body plants में भी रहती हैं, मतलब plants की body में भी रहती हैं Animals में रहती है, Humans में रहती है, सब में मौझूद होती है These tiny creatures are called microbes or microorganisms इनी छोटे-छोटे creatures को, मतलब things को, हम लोग क्या बोलते हैं? Microbes या microorganism बोलते हैं Okay, now let us understand more about these microbes and how they affect us in our day-to-day lives अब हम इसी microbes की बारे में पढ़ेंगे कि यह हमारे, हमारी daily lives को कैसे effect करती है Microorganism What is the microorganism? Microorganism क्या होते हैं? Microorganism are tiny creatures which we cannot see with our necktie Microorganism इतने छोटे होते हैं कि उन्हें हम अपनी नॉर्मल हांकों से नहीं देख सकते हैं We can only see them with the help of microscope हम उनकों क्या कर चकते हैं? केवल microscope के जरिये से ही देख सकते हैं वो इतने छोटे होते हैं कि हमें अपनी आई से नहीं दिखाई देते हैं इन्हें देखने के लिए हमें microscope का इस्तमाल करना पड़ता है There are many different types of microorganism present everywhere बहुत तरह के microorganism होते हैं जो कि हमारे चारों तरफ मौजूद रहते हैं, present रहते हैं Some thrive in very hot places, whereas other in very cold places कुछ बहुत गरम जगे पे रहते हैं, कुछ बहुत थंडी जगे पे रहते हैं Some of them need oxygen to live कुछ जीवित रहने के लिए oxygen की ज़रूरत होती है Whereas others do not और जबकी दूसरों को नहीं होती है कुछ बिना oxygen की नहीं रह सकते हैं और कुछ ऐसे ही रह लेते हैं Some microorganism are harmful to us कुछ microorganism ऐसे होते हैं जो कि हमारे लिए नुकसान दायक होते हैं While others are very useful us और कुछ ऐसे होते हैं जो कि हमारे लिए बहुत useful होते हैं बहुत लाबदायक होते हैं Some harmful microbes cause diseases कुछ जो harmful microbes होते हैं उनकी वज़े से हमें disease हो जाती हैं बिमारिया हो जाती हैं In humans, plants and animals Humans में भी हो जाती हैं Plants में भी हो जाती हैं जो कि microbes हमारे लिए harmful होते हैं उनकी वज़े से हमें बिमारिया हो जाती हैं These diseases causing microbes are called germs इनी microbes की वज़े से जो हम लोग को बिमारिया होती हैं उन्हें हम germs बोलते हैं Next period I will continue to eat आट